देखा वैसा आवाज़। नमस्कार, आप सभी को हिंदी विभाग की ओर से आप सभी का स्वागत है। आज हम Aadhunik Kavita दूसरी वाली गहने का तीसरा वाला पंत यानी थर्ड पैरा, इस कविता में थ्री पैरास हैं। आज आपके लिए लास्ट थर्ड पैरा है ये, इसके लिए चार अंक मिलते हैं। मेरा यह बचपन तुम्हारा मातृत्व है। मेरा यह बचपन तुम्हारा मातृत्व, ये ही गहने हैं मेरे लिए माँ। मैं तुम्हारा गहना, तुम मेरा गहना, फिर अन्य गहने क्यों चाहिए? ये आपका प्रश्न आएगा परीक्षा में। आपको उत्तर लिखने के लिए तीन स्टेप्स होते हैं, एक प्रसंग, दूसरा भाव और तीसरा विशेषता। प्रसंग में उपयुक्त पंक्तियाँ हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक साहित्य गौरव में संकलित कविता गहने से उदित है। इसके रचयिता है कुवेंपु। हिंदी में अनुवाद डॉक्टर एम विमला ने किया है। अब आपके लिए प्रसंग में तीन चीज़ों के लिखने का आवश्यकता होती है। एक पुस्तक का नाम, दूसरा कविता का नाम, तीसरा कवि हो या कवयित्री हो, पर इस कविता में कवि और कवयित्री दोनों भी हैं। एक अनुवाद करने वाले कवयित्री हैं और एक कन्नड़ा पोयम से लिखने वाले कवि कुवेंपु हैं। ये आपके लिए प्रसंग हो गया। नेक्स्ट भावार्थ है। भावार्थ में उपयुक्त पंक्तियों में बेटी अपनी माँ से कह रही है कि उसका बचपन और उसकी माँ का मातृत्व उसके लिए तो ये दोनों चीज़ें ही उसके गहने हैं। बेटी माँ से कहती है कि वह उसका गहना है और उसकी माँ उसके लिए गहना है। बेटी कहती है कि जब वे एक दूसरे के लिए गहना है तो फिर उसे अन्य गहने किसके लिए चाहिए, यानी किस लिए चाहिए। वह गहने को नहीं पहनना चाहती और उसके लिए असली गहना उसकी माँ ही है। सोने के गहनों के प्रलोभन में न पड़कर बेटी अपने बचपन और माँ के मातृत्व को ही असली गहना मानती है। ये आपका भाव अर्थ है। भाव अर्थ में एक माता के लिए एक बेटी विवरण कर रही है कि उसे अपना बचपन और उसकी माता का ममता ही सबसे मातृत्व है। बचपन चाइल्डहुड है, मातृत्व मदरहुड है। लेकिन यहाँ पर वो लड़की कह रही है उसके बचपन में माँ का लव, अफेक्शन, ये सारी चीज़ें उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। मदरहुड भी उसके लिए उतना इम्पोर्टेंट है जिसके लिए वो गहने इम्पोर्टेंट नहीं है। वो कहती है माता के लिए जैसे अब छोटी सी लड़की जैसे गोद में बैठ जाती है, कभी गले से लग जाती है, कभी बाहों में घुमाते हैं, झूमती है, तो ये सारी चीज़ें उसे वो प्रेम चाहिए, क्योंकि सिर्फ गहने पहन लेने से, सुंदर दिखने से इम्पोर्टेंट नहीं है। उसके लिए ये कहती है कि मेरा एक बचपन और आपका एक मातृत्व ही मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। और फिर दूसरा लड़की कहती है एक दूसरे के लिए हम गहने बन जाते हैं, यानी आप मेरा गहने हो, मैं आपका गहना हूँ। जिस तरह से छोटी सी लड़की जब अपनी माता से प्रेम करती है तो उसके लिए अच्छे कपड़े और अच्छे ज्वेलरी पहनकर ही प्रेम करना एक दूसरे के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि सौंदर्य का यानी प्रकृति की सौंदर्य ही सबसे इम्पोर्टेंट होती है। माता के लिए कोई लड़की हो या लड़का, जिस तरह से उनमें रंग भेदभाव नहीं होता, क्योंकि उनके लिए प्रेम ही सबसे इम्पोर्टेंट होता है। तो उस समय माता जिस तरह से अपनी लड़की के लिए, जैसे छोटे बच्चे रहने तक आप और हम जिस तरह से माता अपने आप हमें अपने हाथों से जिस तरह से वो हमें सजाती है, जैसे साफ़ करना, हर एक आधार पर वो माता जैसे करती है, तो उसके लिए वो अपनी लड़की को सुंदर देखना चाहती थी। पर लड़की के लिए जिस तरह से वो अपनी माता का प्रेम इम्पोर्टेंट कहती है, क्योंकि इसमें वो गहने इम्पोर्टेंट महत्व नहीं देती। वो माता कहती है कि वो अपनी माँ से ही प्रेम करते रहे और माता उसे ही लाड़ो प्यार करते रहे, क्योंकि वो ये जो गहने हैं ये सब उस लड़की के लिए, उस छोटी सी बच्ची के लिए ये सारी चीज़ें उसके माता के प्रेम के आगे ये गहने कुछ भी नहीं हैं।
क्योंकि गहने खरीद सकते हैं, पर माता की ममता नहीं खरीद सकते। गहने कोई भी व्यक्ति खरीद सकता है, पर माता की ममता और माता का प्रेम कोई नहीं खरीद सकता करके बेटी यहाँ पर गहने से अनमोल माता का प्रेम है। कि आप मेरा गहना हो और मैं आपका गहना हूँ। तो ये अन्य गहने पहनना मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि असली गहना इन्होंने कहा है, असली गहना उसकी माँ ही है। सोने के गहने के प्रबल यानी प्रलोभन में न पड़कर बेटी अपने बचपन और माँ के मातृत्व को ही असली गहना मानती है, क्योंकि वो कहती है कि जो गहने हैं वो सोने की चमक है, वो इम्पोर्टेंट नहीं है, पर उसकी माता की ममता उसके मन में देखकर उसके चेहरे पर खुशी आ जाए, हँसी आ जाए, मुस्कुराहट आ जाए, वही असली गहना है। एक दूसरे को देखने पर जिस तरह से प्रेम उत्पन्न होता है, उभरता है, संतोष होता है, यही उनके लिए असली गहना है। अब यहाँ पर विशेषता आते हैं। विशेषता में आप लिख सकते हैं, पहले वाली पंक्ति में है लड़की यानी बेटी का बचपन और माता की मातृता ही दोनों यानी के लिए जिस तरह से ये असली गहना कहा गया है करके भी आप लिख सकते हैं। या फिर लड़की माता को कहती है उसका बचपन और अपनी मा, माता की मातृता ही उसके लिए असली गहना करके भी आप लिख सकते हैं। ये जिस तरह से भी आप लिख सकते हैं, बचपन और मातृता इस विशेषता में आएगा। यहाँ तक आपके लिए एक कक्षा समाप्त करते हैं, क्योंकि ये आपका अंतिम प्यारा है। Aadhunik Kavita के दूसरी वाली कविता, अगर आपने ये तीन भी प्यारा पढ़कर हैं, इसमें तीन में से कोई भी एक प्यारा आ जाए तो भी आपके लिए है, ध्यान दीजिए। धन्यवाद।